नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे चैनल में। मैं रानी गुप्ता आपके साथ। बड़ी खबर पश्चिम बंगाल को लेकर के आ रही है। दरअसल पश्चिम बंगाल की CM mamata banerjee जो है इन दिनों लगातार आने वाले 2024 के लोकसभा चुनाव को लेकर के और प्रधानमंत्री बनने की लालसा को लेकर के लगातार जद्दोजहद करती हुई दिखाई दे रही हैं। और जहां उन्होंने अभी दिल्ली वो हाल ही में उन्होंने दौरा किया था, अब इसके बाद वो चेन्नई के दौरे पर जा रही हैं और यहां उनकी मुलाकात स्टालिन से होने वाली है। और कहा जा रहा है कि वो आने वाले लोकसभा चुनाव को लेकर के इस बैठक में चर्चा कर सकती है। तो इसी के बाद बड़ी खबर ये भी आ रही है कि जल्द ही पश्चिम बंगाल में CAA लागू होने वाला है। आपको बता दें कि शुभेंदु अधिकारी जो कि नेता प्रतिपक्ष है बंगाल विधानसभा में और BJP लीडर हैं, उन्होंने सीधे तौर पर कहा है कि अब जल्द ही पश्चिम बंगाल में CAA यानी कि नागरिकता कानून लागू होगा। तो वही tmc जो कि सत्ताधारी है पश्चिम बंगाल में, उनके प्रवक्ता कुणाल घोष ने कहा है कि tmc ये कानून कभी भी राज्य में लागू नहीं होने देगी। आपको बता दें, वहीं Congress नेता अधीर रंजन चौधरी ने भी mamata banerjee के चेन्नई दौरे को लेकर के हमला बोला और कहा कि अब mamata banerjee की राजनीतिक शाख खत्म हो चुकी है, वो बस इस तरीके से दिखावे मात्र का दौरा और बैठक कर रही हैं। आपको बता दें कि पश्चिम बंगाल विधानसभा में नेता प्रतिपक्ष और BJP नेता शुभेंदु अधिकारी ने मंगलवार को नागरिकता कानून यानी कि CAA को लेकर के बड़ा बयान दिया है। उन्होंने दावा किया है कि देश में CAA को लागू करने की प्रक्रिया शुरू हो चुकी है और पश्चिम बंगाल इससे अछूता नहीं रहेगा। इससे राज्य के मटुआ समुदाय और नामशूद्रों जैसे पिछड़े जातियों को भी लाभ मिलेगा। हालांकि राज्य की सत्ताधारी पार्टी Trinamool Congress यानी कि tmc ने CAA लागू न होने देने की बात कही है। केंद्र सरकार ने सोमवार को एक अधिसूचना जारी कर पाकिस्तान, बांग्लादेश और अफगानिस्तान से भारत आकर गुजरात के आनंद और मेहसाणा जिले में रहने वाले हिंदू, सिख, बौद्ध, जैन, पारसी और ईसाई लोगों को भारतीय नागरिकता देने की घोषणा की थी। आपको बता दें कि इसमें बड़ी बात यह है कि सरकार ने इन लोगों को विवादास्पद नागरिकता संशोधन अधिनियम 2019 की जगह नागरिकता कानून 1955 की धारा 6 के तहत नागरिकता देने का निर्णय किया है। आपको बता दें कि नागरिकता कानून 2019 में भी पाकिस्तान, अफगानिस्तान और बांग्लादेश से आए हिंदू, सिख, बौद्ध, जैन, पारसी और ईसाइयों को नागरिकता देने का प्रावधान है, लेकिन अभी इनके नियम तैयार न होने के कारण सरकार ने अधिनियम 1955 के तहत नागरिकता देने का निर्णय लिया है। आपको बता दें कि केंद्र सरकार की इस अधिसूचना को लेकर नंदीग्राम से BJP विधायक शुभेंदु अधिकारी ने कहा कि पाकिस्तान जैसे पड़ोसी देशों से आए कुछ अल्पसंख्यक समूहों को नागरिकता देने वाली अधिसूचना के साथ CAA गुजरात के दो जिलों में पहले ही लागू कर दिया गया है। साथ ही शुभेंदु अधिकारी ने कहा कि पश्चिम बंगाल में भी CAA लागू किया जाएगा और इससे मटुआ समुदाय के सदस्यों और नामशूद्रों जैसी अन्य पिछड़ी जातियों के लोगों को भी आवश्यक लाभ मिलेगा। आपको बता दें कि इससे पहले 5 मई को केंद्रीय गृह मंत्री Amit Shah ने पश्चिम बंगाल के दौरे पर सिलीगुड़ी में एक जनसभा में कहा था कि CAA की वास्तविकता है और इसे कोरोना महामारी खत्म होने के बाद लागू कर दिया जाएगा, जिसके बाद से ही लगातार ये हलचलें तेज हो गई थी कि जल्द ही पश्चिम बंगाल में CAA लागू होगा, जहां पूरे देश में इस कानून को लागू करने की बात की जा रही है। तो वही देखने को मिल रहा था कि लगातार कुछ ऐसे लोग हैं, कुछ ऐसा गैंग है जो CAA कानून को लेकर के विरोध भी कर रहा था और इसको लेकर के भारी आंदोलन भी देखने को मिला था। दिल्ली के शाहीन बाग में कैसे तमाम लोग इसके खिलाफ बैठे थे, लेकिन इसका कोई असर नहीं हुआ और अभी भी इस कानून को लेकर के बातें चल रही है और कहा जा रहा है कि इसे देश में जल्द ही लागू कर दिया जाएगा जैसे ही कोविड की ये महामारी खत्म हो जाती है। आपको बता दें कि इस मामले में tmc प्रवक्ता कुणाल घोष ने यह कहा कि पश्चिम बंगाल की सत्ताधारी पार्टी CAA को राज्य में कभी भी लागू नहीं होने देगी। वहीं अगर दूसरी बड़ी खबर की बात करें तो बंगाल की मुख्यमंत्री mamata banerjee के चेन्नई में तमिलनाडु के मुख्यमंत्री द्रमुक अध्यक्ष एम के स्टालिन से भेंट करने और लोकसभा चुनाव 2024 पर चर्चा करने की संभावना है। आपको बता दें कि एक अधिकारी ने ये जानकारी दी है। mamata banerjee आज चेन्नई के दौरे पर जाएंगी क्योंकि बंगाल के कार्यवाहक राज्यपाल एल गणेशन ने उन्हें 3 नवंबर को अपने बड़े भाई के जन्मदिन पर आमंत्रित किया है। वहीं अधिकारी ने बताया है कि बुधवार को चेन्नई पहुंचने के शीघ्र बाद mamata banerjee स्टालिन से उनके कैंप ऑफिस में मुलाकात कर सकती हैं। ममता के एक रात चेन्नई में ही प्रवास का कार्यक्रम भी है। साथ ही उन्होंने बताया कि Trinamool Congress की सुप्रीमो तमिलनाडु के कई बड़े नेताओं से भी मिल सकती हैं, जिनके गणेशन के पारिवारिक कार्यक्रम में पहुंचने की संभावना जताई जा रही है। साथ ही बैठक के परिणाम पर आशंका जताते हुए विपक्षी दल के नेताओं ने अस्थायी राज्यपाल के पारिवारिक कार्यक्रम में शामिल होने के लिए करदाताओं के पैसे से बनर्जी के चेन्नई जाने पर सवाल भी उठाया है। आपको बता दें कि राजग द्वारा जगदीप धनखड़ को उपराष्ट्रपति पद के लिए नामित किए जाने के बाद 18 जुलाई 2022 से ही लॉ गणेशन के पास मणिपुर के साथ साथ पश्चिम बंगाल के राज्यपाल का भी प्रभार है। ऐसे में बंगाल प्रदेश Congress समिति के अध्यक्ष अधीर रंजन चौधरी ने mamata banerjee के दौरे पर भारतीय राजनीति में अपनी खराब हुई साख को बहाल करने का तरीका बताया है। साथ ही Congress नेता चौधरी ने यह भी कहा कि मुझे वजह समझ नहीं आती कि mamata banerjee राज्यपाल के परिवार में किसी की जन्मदिन पार्टी के लिए चेन्नई क्यों जा रही हैं। मुझे लगता है कि ये केंद्र सरकार के साथ संबंधों को सुधारने का तरीका है ताकि पश्चिम बंगाल को फिर से जगदीप धनखड़ जैसा राज्यपाल ना मिले। इसी के साथ ही mamata banerjee और द्रमुक अध्यक्ष स्टालिन के बीच मुलाकात की वजह पर Congress नेता ने यह भी कहा कि mamata banerjee को पता है कि राष्ट्रीय राजनीति में उनकी साख अब खत्म हो चुकी है। उन्होंने पहले भी कई नेताओं के साथ ऐसी बैठकें की हैं, लेकिन सब बुरी तरीके से असफल रही है। यही वजह है कि उन्होंने स्टालिन के साथ तथाकथित बैठक की योजना बनाई है। मैं इसे राष्ट्रीय राजनीति में अपनी खोई हुई साख पाने के लिए उनके प्रयास के रूप में देखता हूं। यानी कि जिस तरीके से कहा जा रहा है कि जहां mamata banerjee अब जा रही हैं तमिलनाडु दौरे पर, पर वो चेन्नई में स्टालिन के साथ साथ तमिलनाडु के कई बड़े नेताओं के साथ बैठक करेंगी। और ऐसे में ये कहा जा रहा है कि ये आने वाले 2024 के लोकसभा चुनाव में अपनी साख को बचाने के लिए और जिस तरीके से उनका ख्वाब है कि वो देश की प्रधानमंत्री पद की दावेदारी प्रस्तुत करें, तो इसको लेकर के ये बैठक अहम मानी जा रही है। और कहा जा रहा है कि तमाम नेताओं से जहां ये बैठक mamata banerjee के द्वारा होगी तो इसको लेकर के कई चीजें देखने को मिल सकती है। फिलहाल जिस तरीके से अधीर रंजन चौधरी ने सीधे तौर पर कहा है कि अब mamata banerjee की राजनीतिक साख खत्म हो चुकी है, यानी कि उनका राजनीति में जो चीजें हैं वो अब कुछ काम नहीं आ रही है। कई पार्टियों से भी उन्होंने मुलाकात की है, लेकिन इसके कोई परिणाम सिद्ध होते हुए नहीं दिखाई दे रहे हैं, जिसकी वजह से अब वो तमिलनाडु जा रही हैं और स्टालिन से मुलाकात करेंगी। इसी के साथ ही शुभेंदु अधिकारी ने सीधे तौर पर कह दिया है कि अब राज्य में CAA कानून को लागू होने से कोई नहीं रोक सकता। आपको बता दें कि इससे पहले भी जब गृह मंत्री Amit Shah सिलीगुड़ी के दौरे पर गए थे तो उन्होंने सीधे तौर पर कहा था कि राज्य में ये कानून लागू होगा और ये एक वास्तविकता है। जो लोग ये कह रहे हैं कि ये सिर्फ बातें हैं तो वो ध्यान से सुन लें कि कोविड महामारी के बाद ये कानून जरूर लागू होगा। तो पड़ोसी देश से आए अल्पसंख्यक हैं उनको भी भारत की नागरिकता अवश्य प्राप्त होगी। फिलहाल आपकी इस खबर पर क्या राय है हमारे कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। आगे की और भी अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।